Hello everyone, welcome to our channel Shweta study point. Students, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। आज का hamara topic है Babar. आज के हमारे इस video में हम Babar और उसके द्वारा किए गए भारत पर आक्रमणों के विषय में जानेंगे। तो आइए जानते हैं इस विषय में। Babar का पूरा नाम है जहीरुद्दीन मुहम्मद Babar. जहीरुद्दीन मुहम्मद Babar का जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को फरगना के शासक उमर शेख मिर्जा के घर हुआ था। उसके पिता तैमूर और माता चंगेज खां की वंशज थी। अल्प आयु में ही वह पितृहीन हो गया था और उसके पारिवारिक शत्रुओं ने उसे उसके मूल साम्राज्य से खदेड़ दिया था। दूसरे शब्दों में कहें तो Babar का जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को उमर शेख मिर्जा, जो कि फरगना के शासक थे, उनके घर पर हुआ था। Babar के पिता तैमूर और माता चंगेज खां की वंशज थीं। Babar अपनी छोटी सी आयु में ही पितृहीन हो गया था। कहने का तात्पर्य यह है कि जब वह बहुत छोटा था तभी उसकी छोटी आयु में ही उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। Babar के पिता की मृत्यु के बाद Babar के पारिवारिक शत्रुओं ने Babar को उसी के साम्राज्य से खदेड़ दिया था, अर्थात भगा दिया था। Babar बचपन से ही वीर, साहसी और कुशल योद्धा था। उसने अपनी इसी योग्यता के बल पर ही समरकंद पर अपना अधिकार कर लिया था। लेकिन समरकंद पर भी वह ज़्यादा दिनों तक शासन नहीं कर सका। कुछ दिनों बाद समरकंद उसके हाथ से चला गया, जिसके बाद वह इधर-उधर भटकता रहा और आखिरी में 1504 ईस्वी में उसने काबुल पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। दूसरे शब्दों में कहें तो 1504 ईस्वी में Babar ने काबुल पर विजय प्राप्त करके काबुल को अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया। काबुल को अपने अधिकार क्षेत्र में लेने के बाद उसने भारत पर आक्रमण करने का निश्चय किया। ये तो थी जानकारी Babar के विषय में। आइए अब जानते हैं Babar ने जो भारत पर आक्रमण किए उन आक्रमणों के विषय में। Babar को भारत पर आक्रमण करने के लिए एक अमीर ने यह कहकर प्रोत्साहित किया था कि हर चीज़ आपको दक्षिण की ओर आमंत्रित कर रही है। ईश्वर आपको काबुल तक ले आया है और हिंदुस्तान के मार्ग पर लाकर खड़ा कर दिया है। ईश्वर और मुहम्मद की आज्ञा है कि आप हिंदुस्तान जाकर मूर्ति पूजकों का नाश करें। दूसरे शब्दों में कहें तो अमीर ने Babar को भारत पर आक्रमण करने के लिए यह कहकर प्रोत्साहित किया था कि संसार की हर एक चीज़ आपको दक्षिण दिशा की ओर आमंत्रित कर रही है। भगवान ही आपको काबुल तक लेकर के आया है और उसी ने आपको भारत पर जाने का मार्ग भी दिखाया है। उस ईश्वर की यही इच्छा है कि आप हिंदुस्तान जाएं और हिंदुस्तान जाकर वहां के मूर्ति पूजकों का नाश करें। अमीर द्वारा कहे हुए इन शब्दों ने Babar के ऊपर इतना प्रभाव डाला, Babar को इतना प्रभावित किया कि उसने प्रभावित होकर भारत पर आक्रमण करने की योजना बना ली। इस्लाम धर्म के प्रचार और धन प्राप्ति की लालसा से Babar ने भारत पर पांच आक्रमण किए। पानीपत की पहली लड़ाई में ही उसके भाग्य का निर्णय हो गया और वह यहाँ का अर्थात भारत का बादशाह बन गया। Babar ने जिन युद्धों को लड़ा उनमें से एक है बाजौर और भेरा का युद्ध। Babar ने अपना पहला आक्रमण 1519 ईस्वी में इन सीमावर्ती क्षेत्रों अर्थात बाजौर तथा भेरा पर किया था और इन पर विजय प्राप्त की थी। बाजौर और भेरा पर विजय प्राप्त करने के बाद बाजौर और भेरा पर Babar का शासन हो गया था। ये दोनों ही Babar के अधिकार क्षेत्र में आ गए थे, लेकिन Babar के वापस जाने के बाद ये क्षेत्र फिर से स्वतंत्र हो गए थे। Babar ने भारत पर जो आक्रमण किए थे उनमें से एक आक्रमण था उसका पेशावर पर। Babar ने 1519 ईस्वी में पेशावर में रहने वाली यूसुफजाई जाति के विद्रोह को दबाने के लिए पेशावर पर आक्रमण किया था और उस पर विजय प्राप्त की थी। भारत में अपना साम्राज्य स्थापित करने के उद्देश्य से भारत पर किया गया Babar का एक आक्रमण सीमावर्ती क्षेत्रों पर था। Babar ने अपना तीसरा आक्रमण 1520 ईस्वी में सीमावर्ती क्षेत्रों बाजौर तथा भेरा पर किया था। यहाँ पर उसने ये आक्रमण इन क्षेत्रों पर दोबारा से अपना अधिकार स्थापित करने के लिए किया था। अपने इस आक्रमण में सफलता प्राप्त करता हुआ Babar सियालकोट, सैयदपुर और कंधार को भी जीतने में सफल हुआ था। इन सभी क्षेत्रों पर विजय प्राप्त करने के बाद Babar ने अपने पुत्र कामरान को वहां का सूबेदार बनाकर काबुल वापस लौट गया था। Babar द्वारा किए हुए आक्रमणों में से एक आक्रमण उसका पंजाब पर था। पंजाब पर आक्रमण करने के लिए Babar को आलम खां लोधी और पंजाब के सूबेदार दौलत खां लोधी का निमंत्रण मिला था। इन्हीं का निमंत्रण पाकर Babar ने पंजाब पर 1524 ईस्वी में आक्रमण किया था और अपने इस आक्रमण में उसने सफलता भी प्राप्त की थी। केवल इतना ही नहीं, दौलत खां लोधी से Babar की अनबन भी हो गई थी। अतः इसी कारण Babar ने आलम खां लोधी को दीपालपुर का और दौलत खां लोधी के पुत्र दिलावर खां को सुल्तानपुर का शासक बना दिया था। Babar ने जिन युद्धों को लड़ा और उसमें सफलता भी प्राप्त की उनमें से एक युद्ध है Panipat ka yuddh. Panipat ka yuddh 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में हुआ था। 1525 ईस्वी में भारत में दिल्ली साम्राज्य पर आक्रमण करने के लिए Babar ने काबुल से प्रस्थान किया था, अर्थात वह काबुल से चला था। दूसरे शब्दों में कहें तो दिल्ली साम्राज्य पर आक्रमण करने के लिए Babar काबुल से 1525 ईस्वी में चला था। उसने दिल्ली साम्राज्य पर आक्रमण करने के लिए अपने साथ एक सुसंगठित सेना और एक बहुत ही बड़ा तोपखाना लेकर के निकला था। सीमा पर उसका सामना पंजाब के शासक दौलत खां लोधी से हुआ था। दौलत खां लोधी ने उसको रोकने का प्रयास किया था। Babar को रोकने के प्रयास में Babar और दौलत खां लोधी दोनों के बीच बहुत ही भीषण संघर्ष हुआ था। दौलत खां लोधी और Babar के बीच हुए इस संघर्ष में दौलत खां लोधी पराजित हो गया था, अर्थात हार गया था और वह मारा गया था युद्ध में। दौलत खां लोधी को पराजित करने के बाद Babar केवल बारह हजार अश्वारोही अर्थात बारह हजार घुड़सवार और सुदृढ़ सात सौ तोपों के साथ पानीपत के मैदान में पहुंच गया था। Babar जिस समय दिल्ली पर आक्रमण करने के लिए गया था, उस समय दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोधी थे। इब्राहिम लोधी के पास भी अपार सैन्य बल था। अतः 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को Babar और इब्राहिम लोधी के बीच घमासान युद्ध शुरू हो गया। Babar के साथ हुए इस युद्ध में इब्राहिम लोधी बड़ी ही वीरता और साहस के साथ लड़ा, लेकिन अंत में रण क्षेत्र में ही मारा गया। पानीपत में इब्राहिम लोधी के साथ हुआ Babar का यह युद्ध Babar के लिए वरदान साबित हुआ और Babar ने दिल्ली में Mughal samrajya की स्थापना करने में सफलता पाई। Babar ने जो अगला युद्ध लड़ा वो था Khanva ka yuddh. ये युद्ध 16 मार्च 1527 ईस्वी को हुआ था। पानीपत के युद्ध में Babar को दिल्ली साम्राज्य का स्वामी तो बना दिया था। कहने का मतलब ये है कि पानीपत के युद्ध में विजय प्राप्त करने के बाद Babar ने दिल्ली साम्राज्य में अपना अधिकार तो कर लिया था, वह वहाँ का राजा तो बन गया था, लेकिन एक तो दिल्ली साम्राज्य बहुत ही छोटा था और दूसरा भारत के जो हिंदू राजा थे वे मेवाड़ के राजा राणा सांगा के नेतृत्व में Babar को भारत से भगाना चाहते थे। अतः राणा सांगा के साथ युद्ध करना बहुत ही आवश्यक था Babar के लिए। इब्राहिम लोधी, जिसे Babar ने पानीपत के युद्ध में परास्त किया था, उसके उत्तराधिकारी महमूद लोधी ने भी Babar से बदला लेने के लिए Babar के विरुद्ध हुए इस Khanva के युद्ध में राणा सांगा का साथ दिया था। महमूद लोधी ने राणा सांगा को Babar के विरुद्ध हर संभव सहायता देने का वचन दिया था। राणा सांगा को पहले तो यह लगता था कि Babar सिर्फ लूटपाट करने के लिए आया है और वह लूटपाट करके वापस चला जाएगा, लेकिन Babar ने ऐसा नहीं किया। इसलिए अब राणा सांगा ने मुसलमान शासकों को अपनी तरफ मिलाकर Babar के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। Babar ने भी लगभग चालीस हजार का सैन्य बल संगठित कर लिया और अपनी कूटनीति से काम लिया। उसने कूटनीति से काम लेते हुए खानवा में हुए इस युद्ध को जेहाद यानी कि धर्म युद्ध घोषित कर दिया। इसके साथ ही साथ Babar ने अपनी सेना में कुछ त्याग करने की भी घोषणा की, जैसे कि उसने मदिरा न पीने की शपथ ली और उसके इन कार्यों से उसके सैनिकों में उत्साह बढ़ा। उसने अपने सैनिकों को भी एक तेजस्वी भाषण दिया। Babar ने अपने सैनिकों से कहा, यदि हम इस लड़ाई के मैदान में डटे रहते हैं तो शहीद की मौत मरते हैं, यदि जीवित रहते हैं तो अल्लाह की इच्छा को कार्यान्वित करते हैं। सरल शब्दों में कहें तो उसने अपने सैनिकों से यह कहा कि यदि हम लड़ाई के मैदान में लड़ते हुए मर जाते हैं तो शहीद कहलाएंगे, और अगर इस युद्ध में बच गए तो अल्लाह की जो इच्छा है, जो अल्लाह की मर्जी है, हम उसे पूरा करेंगे। 16 मार्च 1527 ईस्वी को दोनों सेनाओं में अर्थात Babar की सेना और राणा सांगा की सेना के बीच घमासान युद्ध हुआ था। खानवा में हुए इस युद्ध में राणा सांगा बुरी तरह से घायल हो गया था और उन्हें युद्ध क्षेत्र से बाहर ले जाया गया था।
जैसे ही राणा सांगा के घायल होने का समाचार राणा सांगा के सैनिकों को मिला तो इनका यह समाचार प्राप्त होते ही राजपूत सेना का मनोबल टूट गया था। खानवा में हुए इस युद्ध में एक तो राणा सांगा के घायल होने से राजपूत सेना का मनोबल टूट गया और दूसरे मुगलों द्वारा इस युद्ध में तोपखाने का प्रयोग करने से राजपूत सेना में उथल पुथल मच गई, जिसके परिणाम स्वरूप खानवा में हुए इस युद्ध में Babar की जीत हो गई और उसने अपनी जीत का जश्न मनाया और इसके साथ ही गाजी अर्थात काफिरों को मारने वाले की उपाधि धारण की। इसके साथ ही साथ Babar अब भारत का पूरी तरह से बादशाह बन गया था। Babar की विजयों में से एक विजय है चंदेरी की विजय। यह युद्ध 29 जनवरी 1528 ईस्वी को हुआ था। Babar ने जिस समय चंदेरी पर आक्रमण किया था, उस समय चंदेरी पर राजा मेदिनी राय का अधिकार था। दूसरे शब्दों में कहें तो जिस समय Babar का युद्ध चंदेरी के साथ हुआ था, उस समय चंदेरी पर राजा मेदिनी राय राज कर रहे थे। 29 जनवरी 1528 ईस्वी को Babar और राजा मेदिनी राय के बीच हुए इस युद्ध में Babar की जीत हुई थी और राजा मेदिनी राय युद्ध में मारा गया था। चंदेरी से Babar को बहुत सारा धन प्राप्त हुआ था। Babar द्वारा लड़ा गया एक युद्ध था Ghaghra ka Yudh. यह युद्ध पंद्रह ईस्वी में हुआ था। Babar ने अफगानों की शक्ति का दमन करने के लिए और मालवा के कुछ क्षेत्रों को जीतने के लिए, उन्हें अपने अधिकार क्षेत्र में लेने के लिए पंद्रह ईस्वी में Ghaghra ka Yudh लड़ा था। इस युद्ध में अफगानों के दो महत्वपूर्ण शासक महमूद लोधी और बंगाल का शासक नुसरत शाह बहुत ही वीरता से लड़े थे, लेकिन घाघरा में हुए इस युद्ध में Babar की विजय हुई थी। इस युद्ध के परिणाम स्वरूप अफगानों की बची हुई शक्ति भी नष्ट हो गई थी। इस युद्ध के पश्चात अब Babar के अधिकार क्षेत्र में इस देश की सिंधु नदी से बिहार तक का क्षेत्र और हिमालय से ग्वालियर और चंदेरी तक का क्षेत्र आ गया था। दूसरे शब्दों में कहें तो इस युद्ध के बाद ये सभी क्षेत्र अब Babar के अधिकार क्षेत्र में आ गए थे। इन सभी आक्रमणों की सफलता के परिणाम स्वरूप ही Babar ने भारत में Mughal samrajya की स्थापना करने में सफलता पाई थी। वास्तव में Babar ने जो पानीपत और Khanva ka yuddh लड़ा था, इन दोनों ही युद्धों के परिणाम ही भारत में Mughal samrajya की स्थापना करने में सहायक सिद्ध हुए थे। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि Babar ने खंडित भारतीय राज्यों की दुर्बलता का लाभ उठाते हुए अपनी महान विजयों से भारत में शक्तिशाली मुगल वंश की स्थापना की थी। Babar के वंशजों ने लगभग 300 वर्षों तक भारत पर अपना प्रभुत्व बनाए रखा था, अर्थात उन्होंने भारत पर राज्य किया था। अतः यह कहना सही ही होगा कि Babar भारत में Mughal samrajya का वास्तविक संस्थापक था।
Babar ने ही भारत में Mughal samrajya की स्थापना की थी। स्टूडेंट्स, ये थी जानकारी Babar और Babar के द्वारा भारत पर किए हुए आक्रमणों के विषय में। आशा करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसके साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके।